Hello and welcome बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है class 12 fundamental of partnership chapter 1 का interest on drawing है। आगे बढ़ने से पहले दो चीजों आपको इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा। interest on drawing इसी प्लेलिस्ट में फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप की प्लेलिस्ट के अंदर मैंने ऑलरेडी उसकी एक बेसिक वीडियो बनाई हुई है। तो मैं पहले आपसे ये बोलूंगा कि पहले 15 मिनट की वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि उसके अंदर क्वेश्चन जो है ना सिंक्रोनाइज तरीके से नहीं है, जिसके अंदर आपको सारे बेसिक टॉपिक कवर हो जाएंगे कि interest on drawing के मैंने वहां पर फॉर्मूले बताए हुए हैं। इस वीडियो लेक्चर के अंदर मैं टीएस Grewal का आपको बेसिक जरूर बताऊंगा। टीएस Grewal 2023-24 जो एडिशन है उसके मैं question one by one step by step लूंगा और इस वीडियो लेक्चर को ना मैं 2 से 3 पार्ट में डिवाइड करूंगा। यानी कि interest on drawing के जो पूरे 5-7 क्वेश्चन है उसको मैं एक वीडियो में कोशिश करूं कवर करूं, बट वीडियो की लेंथ बड़ी हो जाएगी तो मैं कोशिश करूंगा उसको 2 वीडियो में कवर करने की। तो पहले मैं टॉपिक स्टार्ट करता हूं। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूं कि interest on drawing का पहले आप मेरी बेसिक वीडियो जरूर देखना। स्टार्ट करने से पहले मैं 2-3 बेसिक चीजें यहां पर भी रिव्यू करूंगा, आपको बताऊंगा। देखो बच्चों, सबसे पहले आपको पता है जो interest on drawing है बेसिकली वो 3 पार्ट में डिवाइड हो जाती है। जैसे अगर मैं बात करूं interest on drawing, ठीक है, interest on drawing में एक मेथड होता है सिंपल मेथड, ठीक है, दूसरा होता है प्रोडक्ट मेथड जो कि हम आगे देखेंगे, और सबसे ज्यादा यूज होता है एवरेज पीरियड मेथड, ठीक है। तो पहले मैं इसका एक बेसिक बता देता हूं सो that question करने से पहले आपको आइडिया हो जाए। देखो, आपको ये तो मालूम है कि जब आप फर्म के अंदर पैसा इन्वेस्ट करते हो, कैपिटल लगाते हो, और अग्रीमेंट में मेंशन होता है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज होगा या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउड होगा, तो जिस टाइम पर आपने पैसा लगाया यानी कि 1 अप्रैल को लगाया तो 1 अप्रैल से 31 मार्च पूरे साल का होगा। लेकिन अगर आप एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस करते हो अक्टूबर में, तो आपका एडिशनल कैपिटल <clears throat> जो interest on drawing है वो अक्टूबर से मार्च तक की चार्ज होगी। अब दूसरी बात करते हैं interest on drawing. Interest on drawing का भी फंडा उसी पर बेस्ड है। ड्राइंग का मतलब होता है पर्सनल यूज के लिए निकाला गया पैसा। अब अगर अग्रीमेंट में मेंशन है कि interest on drawing partner pay करेगा तो ऑब्वियस ही बात पे करेगा। सपोज करो ए और बी पार्टनर है, ठीक है, ए ने फॉर्म से निकाले हैं 10,000 और बी ने फॉर्म से निकाले हैं 20,000 रुपए। एक कंडीशन होती है कि दोनों ने 1 अक्टूबर को फॉर्म से पैसा निकाला है, ठीक है, 2024 में मान लेते हैं, 2024 में 2023 में मान लेते हैं। अब 2023 से 2031 मार्च 2024 तक में, अब इस बार कंपनी कह रही है इंटरेस्ट चार्ज होगा, interest on drawing होगा 10%, अग्रीमेंट में मेंशन है। तो सबसे पहला काम क्या होगा, हम interest on drawing का सिंपल मेथड क्या होगा, 10,000, 10,000 का 10%। अब यहाँ टाइम फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर टाइम मेंशन है, निकाले कब है, अक्टूबर में, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, यानी कि 6 महीने, 6 महीने का इंटरेस्ट निकाल लो सर।
लगभग लगभग 500 रुपये आ जाएगा। ठीक है, 500 रुपये इसका आ जाएगा और बी का भी 20,000 के बेस पर निकालेंगे। लेकिन दूसरी चीज, अब मैं यहां पर ना आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं। सपोज करो यहां पर मेंशन है A and B are partner sharing profit and loss in the ratio of 3:2। A withdraw 10,000 per annum and B withdraw 20,000 per annum in the form of drawing. Interest on drawing is to be allowed at 10%। बस यहीं तक इंफॉर्मेशन है, लेकिन ध्यान से सोचना सुनना होगा आपने। Interest on drawing is to be allowed at 10%। क्या मैंने यहां पर यह बताया आपको कि उन्होंने पैसा कब विड्रॉ किया? नहीं। तो पहली चीज कि कभी भी क्वेश्चन के अंदर अगर ड्राइंग का अमाउंट मेंशन है लेकिन टाइम मेंशन नहीं है कि किस टाइम पर पार्टनर ने पैसा विड्रॉ किया, तो मान के चलो मैं बी की बात करता हूं कि in case if the time is not mention in the question then in that case जो आपका ड्राइंग होगा 20,000 का 10% तो आप लगाओगे, लेकिन अपने आप उस पर छह महीने का इंटरेस्ट चार्ज करना। तो पहली चीज हमने देखने को मिली कि जब भी हमारा टाइम फैक्टर मेंशन ना हो तो interest on drawing कितने महीने के बेस पे लगता है, 6 महीने का। तो ये कैंसिल कर दो, ये कैंसिल कर दो, तो ये कितना आ जाएगा 1000। तो interest on drawing कितनी आ जाएगी 1000। I hope यहां तक क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। ये तो था सिंपल मेथड, बहुत आसान मेथड है। अब बात करते हैं एवरेज पीरियड मेथड की। एवरेज पीरियड मेथड क्या होता है, कैसे लगाया जाता है, जरा ध्यान से समझना। इसको मैं रब कर देता हूं, वैसे तो उसके 3 पार्ट है, बेसिक में मैं एक बता दूंगा। सपोज कीजिए यही क्वेश्चन ले लेते हैं, ए और बी पार्टनर है फर्म के अंदर, ठीक है। ए विड्रॉ कर रहा है 2000 पर मंथ, ठीक है, कब कर रहा है, ए बी और सी कर लो, ए बी एंड सी कर लो। ए विड्रॉ कर रहा है 2000 per month on 1 April and first day of the month, first day of the month कर लो। इसका मतलब क्या हुआ, first day of the month. A हर महीने की पहली तारीख को 2000 रुपए निकाल रहा है। ध्यान से सुनना मेरी बात। बी 3000 रुपए per month end of the month, यानी कि हर महीने की 30 तारीख को बी पैसा निकाल रहा है, हर महीने की 30 तारीख को। C withdraw 1500 per month middle of the month. अब पहली चीज ये एवरेज पीरियड मेथड होता क्या है पहले समझो। देखो जब भी ऐसी कंडीशन आती है कि आप रेगुलरली एक पर्टिकुलर डे पे पैसा निकालते हो और सेम अमाउंट पे निकालते हो, तो हम जो टाइम निकालने के लिए ना एवरेज पीरियड यूज करते हैं, मतलब टाइम फैक्टर निकालने के लिए। अब एवरेज पीरियड मेथड होता क्या है, इसकी दो कंडीशन होती है। एक तो यूनिफॉर्म डेट पे पैसा निकाल रहे हैं, यूनिफॉर्म डेट का मतलब है हर एक रेगुलर डे पे, ऐसे हर महीने की पहली तारीख को, ए हर महीने की पहली तारीख को पैसा निकाल रहा है।
बी हर महीने के लास्ट में निकाल रहा है और सी मिडल में निकाल रहा है, ठीक है। तो यूनिफॉर्म डेट आ रही है और सेकंड हम कह सकते हैं कई बार यूनिफॉर्म अमाउंट भी आएगी, तो ये आइडेंटिफाई होता है कि इसके अंदर एवरेज पीरियड मेथड लगाना है। अब ये एवरेज पीरियड कैसे लगाया जाता है, देखो मैं बता देता हूं। interest on drawing फॉर्मूला जब निकालते हैं, पहले निकालते हैं कितनी ड्राइंग विड्रॉ की है, 2000 पर मंथ है, यानी कि 12 महीने में कितने निकाले होंगे, 24,000, ठीक है। मान लो हर 10% इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, 10% किया और इनटू एवरेज पीरियड क्या लगाते हैं, एवरेज पीरियड। अब ये एवरेज पीरियड लगाया कैसे जाता है जरा ध्यान से समझना, इसको मैं रब कर देता हूं। देखो यहां पर ABC की हम बात करते हैं, ए ने विड्रॉ किया, पहले यहां लिख लेता हूं 2000 पर मंथ फर्स्ट डे को, बी ने विड्रॉ किया 3000 per month end of the day, E every month कर लो, यहां भी कर लो एवरी मंथ। सी ने विड्रॉ किया 1500 per month middle of the month every month. तो सबसे पहले ये एवरेज पीरियड होता क्या है पहले ये समझ लेना। एवरेज पीरियड निकालने का फॉर्मूला क्या होता है ध्यान से देखना, पहले मैं फॉर्मूला बता देता हूं। Month left after first withdrawal plus month left after last withdrawal divided by 2। एक बार मेरे पीछे दोबारा बोलना सारे बच्चे, month left after first withdrawal plus month left after last withdrawal divided by 2। दोबारा बोल रहा हूं, month left after first withdrawal plus month left after last withdrawal divide by 2। मतलब क्या हुआ, जब आपने पहली बार पैसा निकाला उसके बाद से जब हमारा फाइनेंशियल ईयर खत्म हो रहा है कितना टाइम बचा, प्लस जब मैंने लास्ट टाइम पैसा निकाला उसके बाद से जब मेरा फाइनेंशियल ईयर खत्म हो रहा है कितना टाइम बचा, डिवाइडेड बाय 2। अब सपोज करो, इसको मैं ना रब कर देता हूं, सपोज करो मैं बात करता हूं ए की, ए ने 1 अप्रैल को पैसा निकाला कितना, 2000 रुपए। फिर 1 मई को पैसा निकाला 2000 रुपए, फिर 1 जून को निकाला 2000, 1 जुलाई को निकाला 2000, लास्ट में करते करते उसने निकाला 1 मार्च को 2000। मतलब 1 अप्रैल को निकाला, 1 मई, 1 जून, 1 जुलाई, 1 अगस्त, 1 अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च तक निकालता गया। तो हम कहेंगे टोटल ड्राइंग कितनी आ गई, टोटल ड्राइंग आ गई 2000 इंटू 12, यानी कि 24,000 रुपए ना ए ने निकाल लिया। बिल्कुल सही बात। अब 10% तो इंटरेस्ट रेट है, तो हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट रेट 10% निकाल लेंगे।
interest on drawing 10% है, तो हम क्या करेंगे, interest on drawing 24,000 का 10% निकाला। अब टाइम कैसे निकालेंगे जरा ध्यान देखना। देखो अगर मैं 1 अप्रैल को पैसा निकाल रहा हूं तो पहले 2000 पर तो मुझे पूरे 12 महीने का देना पड़ेगा, फिर 1 मई का निकाल रहा हूं, फिर पहले दूसरे 2000 पर 11 महीने, तो ऐसे करते रहेंगे तो बहुत समय हो जाएगा। तो इसी चीज को सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, month left after first withdrawal, मतलब पहली बार जब पैसा निकाला, कब निकाला सर, 1 अप्रैल को निकाला था। कब निकाला, 1 अप्रैल को निकाला। तो 1 अप्रैल से 31 मार्च काउंट करो जरा, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पूरे 12 महीने आ गए। तो मैं यहां निकाल देता हूं एवरेज पीरियड। एवरेज पीरियड क्या आ जाएगा, 12 महीने प्लस, अब आपने 1 मार्च को सिर्फ पहली बार देखना है और लास्ट बार देखना है, और काउंट कहां से करना है, 1 अप्रैल से। हर बार ध्यान रखना, काउंट कहां से करोगे, अगर इसने 1 अप्रैल को पैसा निकाला है तो 1 अप्रैल से 31 मार्च, सिर्फ पहली बार पैसा निकाला है, हमेशा काउंट 31 मार्च तक के होगा हर कंडीशन में, तो पूरे 12 महीने हो गए। अब लास्ट पैसा कब विड्रॉ किया था, बीच के कैसे कंसीडर नहीं करना, एवरेज पीरियड में तो कहता है फर्स्ट को करो और लास्ट को करो। 1 मार्च से 31 मार्च, 1 डिवाइडेड बाय 2, तो ये क्या आ गया 13/2। तो टाइम मुझे मिल गया 13/2। मैं क्या करूंगा 13/2। जब भी आप क्वेश्चन मंथ में निकालोगे ना तो एक चीज हमेशा ध्यान रखना, मंथ में निकालने के बाद ना आप क्या करना, क्वेश्चन को 1/12 से मल्टीप्लाई भी करना, ये आ जाएगा 1/12। तो 12 2 ज़ा 2400, एक जीरो से एक जीरो गई, एक जीरो से एक जीरो गई, ये आ गया 1300 रुपए। तो interest on drawing मेरे पास कितना आ गया, 1300 आ गया। यहां तक कोई डाउट? I think आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा और क्लैरिटी नहीं हुई तो मैं दूसरे पार्ट पे चलता हूं। अब मान लो ये तो हो गया कि आपने first day of the month में हर महीने पैसा निकाल दिया, ये तो आ गया ए का, A is interest on drawing. अब हम बात करते हैं बी के interest on drawing की। अगर बच्चों ने नोट करना है कर लो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। इसको मैं रब कर दूं, चलो। अब बी क्या कर रहा है सर, बी हर महीने निकाल रहा है 3000 रुपए, तो टोटल ड्राइंग 36,000 हो जाएगी, 3000 इंटू 10, 3000 इंटू 12 सॉरी, ठीक है। अब बी ने 10%, हम interest on drawing कितनी पे करेंगे, 10%, तो 36,000 का 10% आ गया 3600 रुपए। Got it. Average period कैसे निकालेंगे, हर महीने के लास्ट में, एंड ऑफ the month, यानी कि 30 अप्रैल, 30 मई, 30 जुलाई, 30 अगस्त, 31, जो भी लास्ट डे होगा, अगर 31 पड़ता है 31, 30 पड़ता है तो 30, हमने वो कंसीडर करना है। तो हमारा एवरेज पीरियड मेथड क्या कहता है, जरा ध्यान से देखना।
एवरेज पीरियड मेथड कहता है कि अगर आपने 30 अप्रैल को पहली बार पैसा निकाला होगा तो 30 अप्रैल से 31 मार्च, ध्यान से सुनना, 30 अप्रैल से 31 मार्च कितने महीने हो गए? 11 महीने। ठीक है, 31 मार्च से 31 मार्च कितने महीने हो गए? एक महीना भी नहीं हुआ, 0 मंथ। यानी कि लास्ट विड्रॉल आपने कब की थी? 31 मार्च। ध्यान से सुनो, पहली विड्रॉल की 30 अप्रैल को, दूसरी विड्रॉल की 31 मई को, तीसरी विड्रॉल की 30 जून को। ठीक है, ऐसे करते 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 आप 31 मार्च पे आ गए। लास्ट विड्रॉल 31 मार्च को की, 31 मार्च से 31 मार्च 0 मंथ हो गया, टाइम तो लेफ्ट बचा नहीं। हमने बोला कि 30 अप्रैल से 31 मार्च, 30 अप्रैल यानी कि अप्रैल का तो पूरा महीना गया, फिर हम काउंट करेंगे मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 11 महीने। अब 31 मार्च को लास्ट विड्रॉल किया, 31 मार्च से 31 मार्च 0 डिवाइडेड बाय 2, तो ये आ जाएगा 11/2 इंटू 1/12, 12 3 36, 1 0 से 1 0 हो गई, 1 0 से 1 0 हो गई, 2 6 12, ये आ जाएगा 1800। एक बार कैलकुलेशन, अरे हाँ अभी 11 भी तो रह गया सर जी, 11 तो किया ही नहीं हमने। एक बार कैलकुलेशन चेक कर लेना भाई, कहीं मैंने कुछ, मैं एक बार कैलकुलेटर खोल लेता हूँ। 36,000 का 10% और 3600 हो गया, इंटू 11 डिवाइडेड बाय 24, 1650। तो ये मैं काट देता हूँ, इसका interest on drawing आ रहा है 1650। Got it. अब बात करते हैं सी का interest on drawing, सी का interest on drawing देखो 1500 था इंटू 12, तो टोटल ड्राइंग पहले निकाल लो, <clears throat> 0 0 12 5 7 12 18,000, तो टोटल ड्राइंग तो आ गई 18,000, इसका हमने निकाला 10%। ठीक है जी। एवरेज पीरियड, एवरेज पीरियड क्या होता है? मैंने विड्रॉ किया है मिडल ऑफ the month में हर महीने की, यानी कि 15 अप्रैल, 15 मई, 15 जून, 15 जुलाई, 15 अगस्त, 15 सितंबर, 15 अक्टूबर, 15 नवंबर, 15 दिसंबर। ठीक है, तो 15 अप्रैल से 31 मार्च, 15 अप्रैल से 31 मार्च कितना टाइम हो गया? अब 15 अप्रैल से 31 मार्च 11.5 महीने हो गए। पहला विड्रॉल किया होगा तो भाई 15 दिन तो अप्रैल के हो गए, और मई से लेकर 31 मार्च 11 महीने हो गए। अब लास्ट विड्रॉल कब किया? 15 मार्च। 15 मार्च से 31 मार्च कितने हो गए? 0.5 डिवाइडेड बाय 2, तो ये आ जाएगा 12/2, यानी कि 6 मंथ। तो 6 आ गया इंटू 1/12, निकाल लेते हैं इसको। 1800 का आधा 900 रुपये आएगा ये, 18,000 का 10% इंटू 6 डिवाइडेड बाय 12, 900 आ गया। ठीक है, तो ये तो मैंने आपको बेसिक अभी कराया है, पूरे 15 मिनट की क्लास के अंदर सिर्फ हमने अभी बेसिक कवर किया है। आइए अब आते हैं टीएस ग्रेवाल के क्वेश्चन नंबर 37 एक मिनट में निकाल लेता हूं। देखो बच्चों, हमारा जो क्वेश्चन था ना वो था 37 और 38। अब 37 क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा ध्यान से देखो, बड़ा इजी क्वेश्चन है। 37 क्वेश्चन में कुछ है नहीं खास। राम और मोहन पार्टनर है, मैंने एक शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया। इनका कैपिटल है 1,20,000 और 80,000, ठीक है। सॉरी, इनका जो कैपिटल है, इनके जो ड्राइंग है ना वो कितनी है, 1,20,000 और 80,000, ये ड्राइंग है। इसमें बोला गया है they charge interest on drawing at 6%। यहां पर बोला गया इनका interest on drawing as per the partnership charge होना है 6%। पहली चीज, क्या यहां पर टाइमिंग ऑफ ड्राइंग मेंशन है क्वेश्चन में? बिल्कुल मेंशन नहीं है। तो सिंपल interest on drawing निकालने के लिए सर क्या करेंगे, यहां लिखो राम, यहां लिखो मोहन, 1,20,000 कितना 6%, 80,000 6%। अब टाइम मेंशन नहीं है तो क्या करेंगे, आधे महीने का, आधे साल का 6/12, 6/12 का मतलब 1/2 होता है, तो मैंने यही कर दिया 3600। देखो कैलकुलेशन ठीक है, बिल्कुल ठीक है। 3600 interest on drawing आ गया। 80,000 का भी निकाल लो 2400, ठीक है। आपने क्या करना है, जब भी आपको टाइमिंग मेंशन ना हो ड्राइंग का कि किस टाइम पर आप पैसा निकाल रहे हो, तो हमने क्या कर दिया, आधे महीने का निकाल दिया। चलो आओ क्वेश्चन का अगला पार्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। 38 क्वेश्चन कह रहा है ब्रिज और मोहन सर पार्टनर है in a firm, they withdraw 40,000 and 30,000 respectively during the year, eventually in the middle of every month, ठीक है, full stop. According to the partnership interest on drawing is to be charged 10%, calculate interest on drawing. अब यहां पर ना थोड़ा सा कंफ्यूज किया हुआ है क्वेश्चन ने आपको। जब बच्चे क्वेश्चन करेंगे ना तो उनको एक कंफ्यूजन आएगी कि सर ये 48,000 और 36,000 उन्होंने हर महीने विड्रॉ किया है, क्योंकि क्वेश्चन की लैंग्वेज देखने से तो ऐसा ही पता लग रहा है ना। इसने बोला है कि ब्रिज और मोहन एक पार्टनरशिप फर्म के अंदर पार्टनर है, ब्रिज ने विड्रॉ किया 48,000 और मोहन ने विड्रॉ किया 36,000। अब हुआ क्या, ये जो 48,000 की अमाउंट है ना, इन्होंने मंथली बेस पर ली है, यानी कि ब्रिज ने 48,000 को अगर मंथली बेस पर डिवाइड करूंगा तो कितने होंगे, 4,000 रुपए, और मोहन ने 36,000 को मंथली बेस पर डिवाइड करूंगा तो होंगे 3,000 रुपए। इन्होंने विड्रॉ किए हैं मंथली बेसिस पर, पहली चीज। दूसरी, हर महीने मिडल ऑफ एवरी मंथ, हर महीने की 15 तारीख को किया। तो मैंने दो चीजें बताई थी, एक अगर आपका यूनिफॉर्म अमाउंट है, यूनिफॉर्म अमाउंट नहीं है तब भी चलेगा, लेकिन यूनिफॉर्म डेट होनी कंपलसरी है। आपने यूनिफॉर्म हर महीने की 15 तारीख को फिक्स डेट पर आप पैसा विड्रॉ कर रहे हो तो आप क्या करोगे, interest on drawing निकालोगे। सो interest on drawing पहले मैं निकाल लेता हूं ब्रिज का।
सर ब्रिज ने विड्रॉ किया 48,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? रेट ऑफ इंटरेस्ट है यहाँ पे 10%। तो इसका एवरेज पीरियड निकाल लेते हैं। दोनों ने ही ना हर महीने की 15 तारीख को पैसा निकाला है। अब ध्यान से सुनना, मैं सिर्फ क्या करूंगा, पहला विड्रॉल और लास्ट विड्रॉल को कंसीडर करेंगे। तो दोबारा से मेरे साथ फॉर्मूला बोलो, month left after first withdrawal plus month left after last withdrawal divided by 2। अब मिडल ऑफ the month है, तो पहली बार विड्रॉ किया 15 अप्रैल, तो 15 अप्रैल से 31 मार्च कितने महीने बचे? 11.5 महीने। 15 मार्च से 31 मार्च कितने महीने बचे? 0.5 डिवाइडेड बाय 2, 6 मंथ आ गया, इंटू 6 इंटू 1/12। तो interest on drawing आ गया ब्रिज का 2400 रुपए। यहां पर कोई डाउट, कोई भी समस्या? अब हम बात करते हैं मोहन की। मोहन ने interest on drawing कितना निकाला? देखो मोहन का interest on drawing था 36,000, 10%, 6 इंटू 1/12, ये आ गया 1800 रुपए। interest on drawing कितना आ गया? 1800 रुपए। समझ में आई बात? तो 37 और 38 क्वेश्चन मेरा यहीं पर ही खत्म हो गया। आइए मूव करते हैं 39 क्वेश्चन पे। ध्यान से सुनो, क्वेश्चन क्या कह रहा है 39, देव जो है ना विड्रॉ कर रहा है 10,000 per month on 15th day of every month. तो सबसे पहले देखो हर महीने के 15 तारीख को, हर महीने की 15 तारीख को कितना निकाल रहा है? 10,000। तो टोटल ड्राइंग निकाल लो सर, टोटल ड्राइंग कितनी होगी? सबसे पहले 10,000 इंटू 12, यानी कि हो गया 1,20,000। 39 क्वेश्चन में एक बार दोबारा पढ़ लेता हूँ, 15th day of every month, ठीक है। अब वो कह रहा है interest on drawing चार्ज करना है 12%। आप ये बताइए कि टोटल इंटरेस्ट कितना पे किया होगा? अरे सर बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, अभी तो हमने किया था। interest on drawing कैसे निकालते हैं? टोटल ड्राइंग है 1,20,000, 12%। अब इसका एवरेज पीरियड निकाल लो। एवरेज पीरियड क्या होगा? एवरेज पीरियड होगा time left after first withdrawal, यानी कि 11.5 मंथ हो गए, ठीक है। 15 अप्रैल से 31 मार्च कितना टाइम हो गया? 11.5 मंथ, ठीक है। प्लस 15 मार्च से 31 मार्च 0.5 डिवाइडेड बाय 2, तो ये आ गया 12/2, यानी कि 6 मंथ इंटू 6 इंटू 1/12। तो 12 से 12 कैंसिल, 1 0 से 1 0, 1 0 से 1 0, 7200। सर interest on drawing कितना आ गया? 7200 आ गया, ठीक है। अभी ना साथ साथ मैं आपको बता देता हूं एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 साथ साथ ही कर लेते हैं। One of the partner in a partnership firm withdraw 9000 at the end. एक पार्टनरशिप फर्म के अंदर पार्टनर जो है ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसको मैं रब कर देता हूं, ठीक है।
तो यहां पर बोल रहा है एक पार्टनरशिप फर्म के अंदर पार्टनर जो है ना वो विड्रॉ कर रहा है 9,000 रुपए at the end of the month, यानी कि ड्राइंग कितनी विड्रॉ की है 9,000 per month at the end of each quarter, sorry at the end of each quarter की बात करते हैं। Throughout the year calculate interest on drawing at the rate of 6%। अब interest on drawing है 6%, अब इसका interest on drawing calculate करना है। अब जरा ध्यान से सुनना इस क्वेश्चन को, क्वार्टर का बेस हो गया। पहले तो समझो क्वार्टर का मतलब क्या होता है। बच्चों हम पूरे साल को ना बेसिकली क्या करते हैं, एक साल के अंदर 4 क्वार्टर होते हैं। अब ये क्वार्टर क्या होता है, 3 मंथ का एक क्वार्टर होता है। जैसे मैं बात करूं अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च। ठीक है, ये 3 मंथ का हो गया क्वार्टर 1। क्वार्टर 1 को मैं डिनोट कर रहा हूं QTR, quarter 1। दूसरे को हम कहते हैं क्वार्टर 2, तीसरे को कहते हैं क्वार्टर 3 और चौथे को कहते हैं क्वार्टर 4। ध्यान से सुनना। अब ये बोल रहा है कि हमारी जो ड्राइंग है ना 9,000, ये पर मंथ नहीं है, गलती से पर मंथ डाल देते, 9,000 है हर क्वार्टर की, at the end of each quarter. यानी कि इसने अप्रैल, मई, जून, 30 जून को 9,000 निकाले, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 30 सितंबर को 9,000 निकाले, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में 9,000 निकाले, मार्च में 9,000 निकाले। तो टोटल ड्राइंग कितनी होगी? टोटल ड्राइंग होगी 9,000 into 4 which is equal to 36,000। तो ड्राइंग कितनी होगी आपकी टोटल 36,000। यहां तक कोई डाउट, कोई समस्या? तो टोटल ड्राइंग हमने निकाली 36,000 की। ठीक है, अब बात करते हैं सर रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो interest on drawing निकालने का तरीका क्या है? Interest on drawing is equal to what? 36,000 6 by 100। Sir question quarterly base है, अब क्या करें? एवरेज पीरियड तो आपने मंथ के बेस पे निकाला है, बिल्कुल एवरेज पीरियड उसी बेस पे फॉलो होगा। Average period is equal to what? ध्यान से सुनना, एवरेज पीरियड का मतलब होगा कि देखो एवरेज पीरियड होगा month left after first withdrawal plus month left after last withdrawal divided by 2। अब देखो हर क्वार्टर के लास्ट में निकाल रहा है, ध्यान से सुनना मेरी बात। अप्रैल, मई, जून में कब निकाले हैं? 30 जून को। तो पहली बार उसने निकाले हैं 30 जून को पैसा, और लास्ट बार निकाला है 31 मार्च को पैसा। इसको 31 मार्च कर देता हूं। तो हम क्या करेंगे, पहली बार पैसा निकाला जून, तो 30 जून से 31 मार्च, देखो यहीं से पता लग जाएगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 मंथ्स बचे। तो month left after first withdrawal में पहला तो आ गया 9 month, month left after last withdrawal यानी कि 31 मार्च आ गया, 31 मार्च से 31 मार्च 0 डिवाइडेड बाय 2, ये आ जाएगा 9 by 2, 9 by 2 into 1 by 12, 9 by 2 into 1 by 12। अब जरा ध्यान दो, 12 1 1, 12 3 36, ठीक है, 3 3 9, 9 9 81, तो ये वैल्यू आ जाएगी 810। समझ में आया? क्वार्टर का केस भी बिल्कुल इजी है, बट आपको पता होना चाहिए। देखो जैसे मैंने क्वार्टरली डिवाइड किया है क्वेश्चन को, इसी फॉर्म में डिवाइड करो और क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। आइए जरा इसका ना 41 देखो, यहां भी एक एवरेज पीरियड का क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 क्या कह रहा है, ए और बी पार्टनर है, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो है 1:1 है। ए रेगुलरली विड्रॉ कर रहा है 4000 in the beginning of the month. अब यहां से ना थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज होने वाला है। ए रेगुलरली 4000 रुपए हर महीने की पहली तारीख को निकाल रहा है। कहता जी मुझे कोई मतलब नहीं है, 4000 रुपए मुझे चाहिए तो चाहिए, मेरे को कुछ अर्जेंटली रिक्वायरमेंट है। हम कहते हैं ठीक है भैया ले लो। टोटल ड्राइंग कितनी आ गई, अब जरा ध्यान दो, 4000 इंटू 6 ये आ जाएगी 24,000। आपने सिर्फ 6 महीने के लिए पैसा निकाला है। क्वेश्चन में साफ मेंशन है, A regularly draw 4000 in the beginning of every month for the next 6 months only. अब सर ये 6 महीने का क्या पंगा है, क्वेश्चन में लिखा भी हुआ है, मैं बता देता हूं पढ़कर। 4000 in the beginning of every month for the 6 month ended 30th September 2022. Calculate interest on drawing at 5% per annum for the period of 6 months. अब ये क्या कह रहा है कि आपको interest on drawing निकाल रहा है 5% से, लेकिन यहां पर एक जरूरी चीज है कि क्वेश्चन में साफ बोला गया है कि आपको सिर्फ 6 महीने के बेस, यानी कि मार्च तक नहीं कैलकुलेट करना, अप्रैल से सितंबर तक कैलकुलेट करना है। ये लाइन अंडरलाइन करो, बार बार बोल रहा हूं, देखो ध्यान से देखो। Calculate the interest on drawing 5% per annum for the period of 6 month. बच्चों जब भी बैठा करो ना अपने साथ बुक जरूर लिया करो, क्योंकि बिना बुक के ना थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। एक रजिस्टर, पेन और बुक ये जरूर रखा करो अपने साथ, ठीक है, सो that class easy हो जाएगी करना भी। तो पहले हम क्या करते हैं, 1 अप्रैल से 30 सितंबर कितना आ गया, 4000 इंटू 6 24,000 हमारे पास क्या आ गया, टोटल ड्राइंग आ गई 6 महीने की। अब interest on drawing कैलकुलेट करेंगे। Interest on drawing is what, interest on drawing 24,000, 5%। Average period निकाल लो। एवरेज पीरियड क्या होगा सर, एवरेज पीरियड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ध्यान से सुनना। आपने 1 अप्रैल से, अब 1 अप्रैल से क्या टाइम ले, पहले ही अप्रैल को निकाला और लास्ट विड्रॉल किया 1 सितंबर। क्या मैं मार्च लूं, सोच के बताओ? नहीं, क्वेश्चन में साफ बोला है कि आपने सितंबर तक लेना है, तो 1 अप्रैल से 30 सितंबर 6 मंथ, 1 सितंबर से 30 सितंबर 1 मंथ डिवाइडेड बाय 2, तो ये हो जाएगा 7/2। आपका जो मंथ आएगा वो आएगा 7/2, तो 7/2 इंटू 1/12, तो 12 दूनी 24 गया ये, 1 0 से 1 0, interest on drawing क्या आ गया हमारे पास 350। I hope question अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन बिल्कुल इसी पर बेस्ड है, जरा ध्यान से देखते हैं। 42 अगर मैं बात करूं तो 41 की एग्जैक्ट कॉपी है। अब 42 क्वेश्चन कह क्या रहा है जरा ध्यान से देखना। 42 क्वेश्चन में बोला गया A and B are partner sharing profit and loss 1:1। A withdraw 4000 per month at the end of each month. A withdraw क्या कर रहा है 4000 per month at the end of each month for 6 month only. कितना? सिर्फ 6 महीने के लिए ले रहा है वो, सिर्फ और सिर्फ 6 मंथ्स के लिए ले रहा है। ध्यान से सुनना, वो मतलब हमने 30 सितंबर तक ही निकालना है और उसके बाद interest on drawing चार्ज कर रहा है 5%, ठीक है। तो आपने interest on drawing निकालना है। मैं कहूंगा कि क्वेश्चन में कुछ नहीं है, सिर्फ आपका एवरेज पीरियड ही चेंज होगा। अब कैसे? टोटल ड्राइंग निकाल लो पहले। टोटल ड्राइंग होगी क्या सर? टोटल ड्राइंग होगी 4000 इंटू 6, ये आ गई 24,000, ठीक है। interest on drawing क्या हो गया? interest on drawing आ गया सर 24,000 का 5%। अच्छा, अब इसका एवरेज पीरियड कैसे निकालोगे? एवरेज पीरियड निकालने का तरीका क्या है? आपने पहला विड्रॉल कब किया है? 30 अप्रैल। अब ध्यान से सुनना, 30 अप्रैल से 30 सितंबर। पहला विड्रॉल कब किया? 30 अप्रैल। तो 30 अप्रैल से 30 सितंबर, तो अप्रैल मंथ तो मैं बिल्कुल नहीं लूंगा, तो सितंबर, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 5 मंथ हो गए। तो 5 मंथ। लास्ट विड्रॉल किया 30 सितंबर, 30 सितंबर, 30 सितंबर 0 डिवाइडेड बाय 2, तो ये आ जाएगा 5/2, 5/2 इंटू 1/12, 250। तो interest on drawing कितनी आ गई? 250। तो ये था मेरा क्वेश्चन नंबर 42। बच्चे आगे के क्वेश्चन ना मैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कवर करूंगा आपके साथ, क्वेश्चन थोड़े से बड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बाय बाय, नेक्स्ट क्लास में interest on drawing के आगे क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं। Okay bye.